मैं रोशन तिवारी अपने यूट्यूब चैनल let's easy to learn पे आप सबों का स्वागत करता हूं। यदि अभी तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल let's easy to learn को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो रेड बटन दबाकर आप हमारे यूट्यूब चैनल let's easy to learn को सब्सक्राइब करें। साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि हमारे सभी वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिले सबसे पहले। आज हम लोग कक्षा 10 के अध्याय तीन धातु एवं अधातु के अभ्यास में जो प्रश्न उत्तर दिया गया है उसको देखेंगे। काफ़ी आसान है, आसान शब्दों में भी इसका उत्तर है, तो आप लोग हमारे वीडियो को अंत तक देखें और लाइक, सब्सक्राइब और शेयर जरूर करें। अभ्यास में पहले दिया हुआ है ऑब्जेक्टिव प्रश्न। ऑब्जेक्टिव प्रश्न में पहला प्रश्न है, निम्न में से कौन सा युगल विस्थापन अभिक्रिया प्रदर्शित करता है? NaCl दिया हुआ है, NaCl विलियम एवं कॉपर धातु, MgCl2 विलियम एवं एल्यूमिनियम धातु, FeSO4 विलियम एवं सिल्वर धातु और AgNO3 विलयन एवं कॉपर धातु। तो इसमें हो जाएगा आपका आंसर AgNO3 विलियम एवं कॉपर धातु। इसके बाद दूसरा प्रश्न है, दूसरा प्रश्न में दिया हुआ है, लोहे के फ्राइंग पैन को जंग से बचने के लिए निम्न में से कौन सी विधि उपयुक्त है? लोहे के पैन को जंग से बचने के लिए, फ्राइंग पैन है, जंग से बचने के लिए उसमें क्या किया जाता है? तो जिंक की परत चढ़ा दी जाती है, ठीक है। इसमें याद रखिएगा, पेंट लगाकर इसको नहीं करना है, ग्रीस लगा, लोहे की को जंग से बचाने के लिए जिंक नहीं लगाया, ग्रीस नहीं लगाया जाता है, जिंक की परत चढ़ाई जाती है, इसको याद रखिएगा फ्राइंग पैन को, ठीक है। तीसरा प्रश्न है आपका, कौन धातु ऑक्सीजन के साथ अभिक्रिया कर उच्च गलनांक वाला यौगिक निर्मित करती है? यह यौगिक जल में विलय है, यह तत्व क्या हो सकता है? वह धातु, कोई धातु जो है ऑक्सीजन के साथ अभिक्रिया कर उच्च गलनांक वाला यौगिक निर्मित करता है, यह यौगिक जल में विलय है, यह तत्व क्या है? तो तत्व हो जाएगा आपका कैल्शियम, ठीक है। चौथा प्रश्न है आपका, खाद्य पदार्थ के डिब्बे का डिब्बे पर जिंक के बजाय टीन का लेप होता है क्योंकि टीन अपेक्षा टीन की अपेक्षा जिंक महंगा होता है, टीन की अपेक्षा जिंक का गलनांक अधिक होता है, टीन की अपेक्षा जिंक अधिक क्रियाशील है, टीन की अपेक्षा जिंक कम क्रियाशील है। तो इसका आंसर हो जाएगा आपका टीन की अपेक्षा जिंक जो है वो अधिक क्रियाशील है, ठीक है। आगे पांचवें नंबर का प्रश्न देखेंगे। पांचवें नंबर का प्रश्न है, आपको एक हथौड़ा, बैटरी, बल्ब, तार एवं स्विच दिया गया है।
इसका उपयोग कर धातुओं एवं अधातुओं के नमूनों के बीच विभेद करना है। तो हाँ, इससे आप प्रैक्टिकल है, इसको याद रखिएगा। हथौड़े की सहायता से धातुओं को पीटकर चादरों में बदला जा सकता है, इसलिए इन्हें अघातवर्तीय कहा जाता है। यानी कि आपको ये दे गया, दिया गया है सामग्री, इसके द्वारा प्रयोग द्वारा आपको धातु और अधातु में विभेद करना है, ठीक है। जबकि अधातुओं को पीटकर चादरों में नहीं बदला जा सकता है। जब हम बैटरी, बल्ब एवं तारों को तारों की सहायता से एक परिपथ जोड़ते हैं तो केवल धातुओं धातुओं में ही विद्युत धारा प्रवाहित होगी, जिससे पता चलता है कि धातु विद्युत का चालन करती है, परंतु अधातु विद्युत अधातु में विद्युत धारा प्रवाहित नहीं होती है। इसी में बी नंबर का प्रश्न है, धातुओं एवं अधातुओं में विभेद के लिए इन परीक्षणों की उपयोगिता का आकलन करें। पहले प्रयोग से पता चलता है कि अघातवर्तता का गुण केवल धातुओं में पाया जाता है, जबकि अधातु में यह गुण नहीं दिखता है। इसी प्रकार दूसरे प्रयोग द्वारा यह पता चलता है कि अधातु जो है विद्युत का चालन नहीं करता, जबकि धातु विद्युत का चालन करता है, ठीक है। उसके बाद छठा प्रश्न है आपका, उभयधर्मी ऑक्साइड क्या होते हैं? दो उभयधर्मी ऑक्साइड का उदाहरण दीजिए। ऐसे धातु जो अम्ल तथा क्षार दोनों से अभिक्रिया कर लवण तथा जल प्रदान करते हैं, यानी कि दोनों से, अम्ल और क्षार दोनों से आप अभिक्रिया करवाइएगा तो लवण और जल ही बनने प्रदान करेगा, तो उसे उभयधर्मी पदार्थ कहेंगे। जैसे कि एल्यूमिनियम ऑक्साइड और जिंक ऑक्साइड का जब आप कीजिएगा अभिक्रिया लवण और क्षार से, तो अम्ल क्षार और लवण दोनों बनेगा, ठीक है। अम्ल और क्षार से अभिक्रिया कराने के बाद लवण और जल ही प्रदान होता है, जैसा कि यहाँ पर आप देख चुके हैं। सातवां नंबर का प्रश्न है, सातवां नंबर में है, दो धातुओं के नाम बताइए जो तनु अम्ल से हाइड्रोजन को विस्थापित कर देंगे तथा दो धात धातुएँ जो ऐसे नहीं कर सकती हैं, ठीक है। दो धातुओं के नाम बताइए जो तनु अम्ल से हाइड्रोजन को विस्थापित कर देंगे तथा दो धातुएँ जो ऐसा नहीं कर सकते। दो धातु का नाम बताना है जो कि यह ऐसा कर सकता है, यानी कि तनु अम्ल से हाइड्रोजन का विस्थापन कर सकता है, जबकि दो धातु का नाम बताना है जो तनु अम्ल से हाइड्रोजन का विस्थापन नहीं कर सकता है। तो इसमें देखिएगा आपका है दो धातुएँ जो तनु अम्ल के साथ हाइड्रोजन को विस्थापित कर सकता है, उसमें है जिंक एवं एल्युमिनियम, तथा दो धातु जो धातु ऐसे नहीं, ऐसा नहीं कर सकता है वह कॉपर और मरकरी, ठीक है, जिसे कि पारा भी कहा जाता है। आगे है आपका आठवां नंबर का प्रश्न, किसी धातु एम के विद्युत अपघटनी परिष्करण में आप एनोड कैथोड एनोड कैथोड अपघट्य किसे बनाएँगे? विद्युत अपघटनी शोधन में अशुद्ध धातु एम को एनोड तथा शुद्ध धातु एम को धातु की पतली परत को कैथोड बनाएंगे। धातु एम के लवण विलयन को विद्युत अपघट्य के रूप में उपयोग किया जा, जाता है, ठीक है। एनोड पर जो है वो शुद्ध धातु, एनोड पर अशुद्ध धातु हो जाएगा और आपका जो है कैथोड पर शुद्ध धातु हो जाएगा। अशुद्ध धातु एनोड पर और शुद्ध धातु कैथोड पर। धातु का जो विलयन जो शेष बच जाएगा वो क्या हो जाएगा, विद्युत अपघट्य के रूप में उसका उपयोग हो जाएगा, ठीक है। आगे देखिएगा, आगे है प्रश्न आपका प्रश्न नौ, प्रत्यूष ने सल्फर चूर्ण को स्पेचुअल, स्पेचुला में लेकर उसे गर्म किया। चित्र के अनुसार एक परखनली को उल्टा करके उसके ऊपर उत्सर्जित गैस को एकत्र किया है, जैसा कि यहाँ पर आप देख सकते हैं। हम बड़ा करके आपको दिखाते हैं। यहाँ पर देखिए परखनली है, यहाँ पर सल्फर पाउडर वाला स्पेचुअल, स्पेचुला है, इसको गर्म किया गया बर्नर पे और गैस एक एकत्रित हुआ यहाँ पर परखनली में, ठीक है। समझ में आ गया। तो देखिए गैस, गैस की इस पर आपको बताना है गैस की क्रिया क्या होगी, और उसके बाद दूसरा प्रश्न सूखे लिटमस पर का, क्या, इस पर क्या प्रभाव होगा, आर्द्र लिटमस पर इसका क्या प्रभाव होगा। ऊपर की अभिक्रिया के लिए एक संतुलित रासायनिक समीकरण लिखना है। तो देखिए प्रश्न का उत्तर देखिए, सल्फर चूर्ण को गर्म करने पर हमें सल्फर डाइऑक्साइड प्राप्त होगा, जिसका प्रकृति अम्लीय होगा, क्योंकि यह जल से अभिक्रिया करके सल्फ्यूरिक अम्ल बनाता है। इसका प्रकृति क्या हो जाएगा, अम्लीय हो जाएगा, और यह क्या हो जाएगा, क्यों, क्योंकि यह सल्फ्यूरिक अम्ल बनाता है। गैस की क्रिया दिया हुआ है ए में, सूखे लिटमस पत्र पर लिटमस पत्र कोई क्रिया नहीं होगी। यहाँ सूखे लिटमस पत्र पर कोई क्रिया नहीं होगी क्योंकि वहाँ पर नहीं आर्द्रता उपस्थित नहीं है। आर्द्र लिटमस पत्र उत्सर्जित गैस का ion S plus H plus होगा की उपस्थिति के कारण रंग बदल जाएगा, इसका रंग क्या हो जाएगा, लाल हो जाएगा। आगे है ऊपर की अभिक्रिया को संतुलित करना है, तो ऊपर की अभिक्रिया को संतुलित करेंगे एस से जब O2 का अभिक्रिया की जाएगा तो SO2 हो जाएगा, और एस, SO2 का जब H2O के साथ अभिक्रिया की जाएगा तो H2SO3 हो जाएगा। उसके बाद है लोहे को जंग से बचाने के लिए दो तरीके, तो लोहे को जंग से बचाने के लिए एक आप, आप पेंट लगा सकते हैं, दूसरा गैल्वेनीकरण कर सकते हैं, ठीक है। चलिए, या फिर जिंक का भी परत कह सकते हैं आप, ठीक है। चलिए आगे देखिए, ऑक्सीजन के साथ संयुक्त होकर धातुएं कैसा, संयुक्त होकर अधातुएं कैसा ऑक्साइड बनाती है, तो ऑक्सीजन के साथ संयुक्त होकर होकर अधातुएं अम्लीय ऑक्साइड बनाएगी, ठीक है। आगे देखिएगा, आगे का प्रश्न है कारण बताइए। प्रश्न, प्लेटिनम, सोना एवं चांदी का उपयोग आभूषण बनाने में क्यों किया जाता है, किया जाता है, इसका क्या कारण है। सोडियम, पोटेशियम एवं लिथियम को तेल के अंदर संग्रहित क्यों किया जाता है। एल्युमिनियम अत्यंत अभिक्रियाशील धातु है, फिर भी इसका उपयोग खाना बनाने में किया जाता है, क्यों। निष्कर्ष प्रक्रम में कार्बो, कार्बोनेट एवं सल्फाइड अयस्क का उपयोग का ऑक्साइड को में परिवर्तित किया जाता है। निष्कर्षण प्रक्रम में कार्बोनेट एवं सल्फाइड अयस्क को ऑक्साइड में परिवर्तित किया जाता है। तो ऐसा क्यों किया जाता है, इसका कारण बताना है, ठीक है। तो देखिएगा, देखिए पहला प्रश्न का आंसर हो जाएगा प्लेटिनम, सोना एवं चांदी का उपयोग आभूषण बनाने में इसलिए किया जाता है कि इसका धात्विक चमक अधिक होता है, इसका धात्विक चमक अधिक है तथा ये अघातवर्धी एवं तन्य है। ये कम अभिक्रियाशील धातु है। इसका तीन चार गुण है। एक तो यह चमक, इसकी धात्विक चमक अधिक है, अघातवर्ती है, तन्य है और कम अभिक्रियाशील धातु है। ये तीन चार गुण है, इसको याद रखिएगा। सोडियम, पोटेशियम एवं लिथियम को तेल में डुबाकर क्यों रखते हैं? तो सोडियम, लिथियम, पोटेशियम एवं लिथियम को तेल के अंदर संग्रहित संग्रहित किया जाता है क्योंकि ये अत्यधिक अभिक्रियाशील है, धातुएँ हैं जो ऑक्सीजन से अभिक्रिया कर आग उत्पन्न करता है। ऑक्सीजन से अत्यधिक अभिक्रियाशील है, जब आप उसको वायु में खुले में रखिएगा तो वो आग से अभिक्रिया कर लेगा, सॉरी ऑक्सीजन से अभिक्रिया कर लेगा और तुरंत जलने लगेगा। अतः किसी भी दुर्घटना को रोकने के लिए इस धातुओं को तेल के अंदर संग्रहित किया जाता है। एल्युमिनियम को वायु में खुला छोड़ देने पर इस उसकी सतह पर एल्युमिनियम ऑक्साइड की पतली परत आच्छादित हो जाती है, यानी पतली परत बन जाता है। यह रक्षक परत अपने नीचे स्थित धा, स्थित धातु की और अधिक क्षति होने से रक्षा करती है, यानी एल्युमिनियम के ऊपर जो ये परत बन जाता है ये उसको और उसको संक्षारित होने से बचाता है, ठीक है। इसलिए एल्युमिनियम धातु से निर्मित वस्तुएं संक्षारित नहीं होती। इसका गलनांक भी उच्च होता है, अन्य धातुओं की तुलना में इसका उत्पादक सस्ता होता है, ठीक है। निष्कर्ष डी नंबर, निष्कर्षण की क्रिया में कार्बोनेट एवं सल्फाइड अयस्क को ऑक्साइड में परिवर्तित करना आवश्यक है क्योंकि ऑक्साइड का अप, अपचयन कर धातु प्राप्त करना सल्फाइड तथा कार्बोनेट अयस्कों की तुलना में सरल होता है, ठीक है। आगे देखिएगा तेरह नंबर का प्रश्न, तेरह नंबर में है आपका प्रश्न, अपने तांबे, आपने तांबे के मलिन बर्तनों को नींबू या इमली के रस से साफ करते हुए अवश्य देखा होगा। यानी कि तांबे के बर्तन को नींबू या इमली के रस से यानी अम्लीय पदार्थ से जो है इसको साफ किया जाता है। ऐसा क्यों क्या किया जाता है? यह खट्टे पदार्थ बर्तन को साफ करने में क्यों प्रभावी है? तो तांबे के बर्तन को नींबू या खट्टे रस से साफ किया जाता है कि तांबे के बर्तनों पर मलिन होने के होने पर कॉपर कार्बोनेट की परत चढ़ जाती है जो क्षारीय प्रकृति की होती है। तो क्षारीय प्रवृत्ति को कम करने के लिए अम्लीय अम्ल से जब आप, जब आप अभिक्रिया करवाइएगा क्षार का तो वो क्या हो जाएगा, उदासीन हो जाएगा। अतः इसे नींबू एवं या या इमली में उपस्थित अम्लों के साथ हटाया जा सकता है और बर्तन में चमक आ जाती है। आगे आपका प्रश्न है, रासायनिक गुणधर्मों के आधार पर धातुओं एवं अधातुओं में विभेद करना है। तो धातु का होता है क्षारीय प्रवृत्ति में ऑक्साइड बनाती है, जबकि अम्लीय पर अधातु अम्लीय या उदासीन प्रकृति की ऑक्साइड बनाती है। धातु ऑक्साइड की जल से अभिक्रिया करके क्षार बनाते हैं और जबकि अधातु इसके ऑक्साइड से जल से अभिक्रिया करके अम्ल बनाते हैं। ये तनु अम्लों में हाइड्रोजन विस्थापित करती है, ये तनु अम्लों में हाइड्रोजन का विस्थापन नहीं करती है। ये विद्युत धनात्मक तत्व है, ये विद्युत ऋणात्मक तत्व है, ठीक है। आगे देखिएगा, आगे प्रश्न है आपका पंद्रह नंबर में, एक व्यक्ति घर से घर में सुनार बनकर आता है। एक व्यक्ति, प्रैक्टिकली नॉलेज है, याद रखिएगा, काफी अच्छा प्रश्न है, आप लोग गांव घर में भी याद रखिएगा, ठगा मत जाइएगा इस, ठीक है। चलिए, एक व्यक्ति प्रत्येक घर में, एक घर, व्यक्ति प्रत्येक घर में सुनार बनकर जाता है। उसने पुराने एवं मलिन सोने के आभूषण में पहले जैसी चमक पैदा करने का ढोंग रचाया। कोई संदेह किए बिना एक महिला अपने सोने के कंगन उसे देती है, जिसे वह एक विशेष विलयन में डाल डाल देता है। कंगन नए की तरह चमकने लगे लगते हैं, लेकिन उसका वजन अत्यंत कम हो जाता है। वह महिला बहुत दुखी होती है तथा तर्क तर्क वितर्क के पश्चात उस व्यक्ति को झुकना पड़ता है। एक जासूस की तरह क्या आप उस विलयन की प्रकृति के बारे में बता सकते हैं? यानी विलयन की प्रकृति क्या होगी इसके बारे में आपको बताना है। तो देखिए, वह व्यक्ति जो है ना, अकवर अक अकवर्जिया का उपयोग कर रहा था। यानी अकवर्जिया एक मिश्र है, लिक्विड फॉर्म में एक पदार्थ है जो कि सोने को गला देता है, ठीक है, उसको ऊपर के ऊपर ऊपर के परत को क्या कराता है, गला देता है। जो सांद्र हाइड्रोक्लोरिक अम्ल तथा सांद्र नाइट्रिक अम्ल तीन अनुपात एक के मिश्रण से बना होता है। इससे इसमें सोना तथा चांदी जैसी धातुएं घुल जाती है, उसमें घुल जाएगा और क्या हो जाएगा, चमक वापस आ जाती है, लेकिन वजन में क्या होती है, कमी हो जाती है। अकवर्जिया इस पदार्थ का नाम है, याद रखिएगा। एक्वोरिजिया होता है, एक्वोरिजिया यहाँ पर लिखा हुआ एक्वोरिजिया होता है पदार्थ का नाम, ठीक है। आगे देखिएगा, एक्वोरिजिया याद रखिएगा। सोलहवां प्रश्न है, गर्म जल का टैंक बनाने में तांबे का उपयोग होता है। गर्म जल का जब टैंक बनाया जाता है उसमें तांबे का उपयोग किया जाता है, परंतु इस्पात या लोहे की मिश्रित का नहीं। इसका कारण बताइए। कॉपर ठंडे पानी, गर्म पानी या भाप के साथ प्रतिक्रिया नहीं करती, यानी किसी भी प्रकार का प्रभाव कॉपर पर नहीं पड़ता है, ठीक है, तांबे पर किसी भी प्रकार का प्रभाव नहीं पड़ता है। हालांकि लोहा प्रतिक्रिया करता है भाप के साथ। यह यदि गर्म पानी के टैंक स्टील लोहे का एक मिश्र धातु से बने हो तो लोहा गर्म पानी से बने भाप के साथ प्रतिक्रिया करेगा और धीरे धीरे उसे क्षय कर देगा, यानी कि उसका जो है क्षरण शुरू हो जाएगा। इसीलिए जो है गर्म जल रखने का जो टैंक बना हो तो उसमें तांबे का उपयोग किया जाता है, लोहे के मिश्र धातु का उपयोग नहीं किया जाता। लोहे का मिश्र धातु जो है वो भाप के साथ अभिक्रिया करके फेरस ऑक्साइड और हाइड्रोजन गैस बनाएगा। तो आज के लिए इतना ही। आ, आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो आप हमारे यूट्यूब चैनल लेट्स इजी टू लर्न को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि हमारे सभी वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। और कमेंट बॉक्स में कमेंट भी अवश्य करें, वीडियो को लाइक भी करें और शेयर भी करने की कोशिश करें ताकि इस वीडियो का लाभ सभी को मिल सके। तो आज के लिए इतना ही, फिर एक नए वीडियो के साथ मिलते हैं। जय हिंद, जय भारत।